अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन A to Z food vlog में खुश आमदीद। आज हम आप लोगों के लिए बीफ यखनी बनाने की रेसिपी लेकर आए हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। आए हैं बनाना स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले फ्लेम को कर लिया है ऑन। अब हम इसके अंदर तीन पाव के करीब बीफ यानी कि गाय का गोश्त ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने फ्रिज में रखा हुआ लिया है, आप लोग फ्रेश भी ले सकते हैं। अब हम इसके अंदर ढाई लीटर के करीब पानी ऐड करेंगे, यानी कि ढाई किलो। फ्लेम मीडियम है। ढाई किलो पानी ऐड कर लिया है, यानी कि ढाई लीटर। अब हम इसके अंदर एक अदद प्याज ऐड करेंगे। और ये साथ ही हमने इसके अंदर एक दालचीनी का पीस, दो से तीन लौंग और दो हमने इलायची ऐड कर दी है। साथ ही दो चम्मच हम अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। ये सारे मसाले ऐड कर दिए हैं, फ्लेम को मीडियम कर दिया है। अब ऊपर से कवर करके 10 से 15 मिनट हम इसे पकाएंगे। जी तो यहाँ पर 10 से 15 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसके अंदर एक चम्मच काली मिर्चों का ऐड करेंगे और साथ ही अब हम इसके अंदर एक चम्मच नमक, आप लोग अपने टेस्ट के मुताबिक ऐड करें। और अब हम इसके अंदर आधी चम्मच हल्दी ऐड करेंगे। हल्दी आप लोग ऐड करना चाहें तो कर लें, वरना ये ज़रूरी भी नहीं है। अब हम इस सारे मसालों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और ऊपर से कवर करके मज़ीद 20 मिनट तक हम पकाएंगे। याद रहे कि यहाँ फ्लेम मीडियम है। 20 मिनट के दरमियान से हम चेक करते रहेंगे। अब हम एक दफ़ा चम्मच हिलाएंगे ताकि जो सारे मसाले हैं ये अच्छी तरह से इसके अंदर मिक्स हो जाएं। फिर हम कवर कर देंगे। इसी तरह से हमने 20 मिनट पकाना है इसे। दरमियान दरमियान से चेक भी करते रहेंगे।
जी तो ये देखें, अब हम इसे मज़ीद पाँच मिनट तक पकाएंगे। यहाँ पर आंच मैंने मीडियम से कम कर दी है। जी तो इसे पकाते हुए हमें पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम फ्लेम को कर देते हैं ऑफ़। जी तो ये देखें, माशाल्लाह से हमारी बिल्कुल परफेक्ट बीफ यखनी तैयार हुई है। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस बदलते मौसम के लिए, सर्दियों के मौसम के लिए स्पेशल ये बहुत ही मुफीद होती है। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप लोगों को ये वीडियो ज़रूर अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। शुक्रिया। Bye bye.